एक बिल्डर आत्महत्या कर लेता है, छोटा मोटा आदमी नहीं, करोड़ों का आदमी आत्महत्या कर लेता है और इल्जाम आता है एक भगोड़े अरबपति पे जो कि अफ्रीका से भागा हुआ है। क्या है कहानी उसके पीछे की आज हम बताने वाले हैं। अपराधी भागा और पूर्व मुख्यमंत्री को सफाई देनी पड़ रही है, पूर्व मुख्यमंत्री को कहना पड़ रहा है मेरा नाम क्यों उछाल रहे हैं। पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा, ये क्या कहा ये भी बताएंगे, क्यों कहा ये भी बताएंगे। और पूर्व मुख्यमंत्री का नाम अगर किसी भगोड़े अरबपति के साथ में जो देहरादून में पनाह पा के रह रहा है उसके साथ जोड़ा जा रहा है तो उसके पीछे भी कारण क्या है ये भी बताएंगे, पर्दे के पीछे की पूरी कहानी बताएंगे और सवाल क्या है ये भी बताएंगे आज के इस कार्यक्रम में। आप देखना शुरू कर चुके हैं बसंत निगम बेबाक। तो सारी कहानी सुनने से पहले, सारे सवालों के और सारे चीज़ें जानने से पहले हम आपको बता दें कि अगर आपने Khabar Uttarakhand का चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो Khabar Uttarakhand के फेसबुक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन दबा दें ताकि आपको पूरी कहानी इत्मीनान से सुनने को मिल जाए। पूरी स्टोरी जो है यूट्यूब पे है। तो बात हो रही है कि उत्तराखंड के चर्चित बहुत बड़े एक बिल्डर जो अपने मेहनत से, ईमानदारी से उत्तराखंड के रहने वाले थे, उत्तराखंड की देहरादून की वादियों में पले बड़े और उन्होंने आत्महत्या कर ली। अचानक किसी को विश्वास नहीं हुआ। सत्येंद्र साहनी उनका नाम था, बाबा साहनी करके फेमस थे। उन्होंने आत्महत्या कर ली। आत्महत्या कर ली बाबा साहनी ने तो सुसाइड नोट छोड़ा। सुसाइड नोट भी प्रधानमंत्री मोदी और धामी जो मुख्यमंत्री हैं उत्तराखंड के, पुष्कर धामी के नाम सुसाइड नोट छोड़ा और उसमें दो लोगों के नाम लिखे बड़े बड़े शब्दों में, अजय गुप्ता, अनिल गुप्ता। अजय गुप्ता, अनिल गुप्ता के बारे में जिसको पता हो नहीं पता हो तो हम अपने दर्शकों को बता देते हैं। ये अजय गुप्ता, अनिल गुप्ता वही हैं, कहने रहने वाले तो सहारनपुर के हैं और सहारनपुर में रहते हैं और वहां से ये अफ्रीका गए, एक कंप्यूटर की कंपनी खोली। अभी उत्तराखंड पुलिस ने जो इनका कुंडली निकाली है बाबा साहनी की आत्महत्या के सुसाइड नोट में इनका आने के बाद, तो पता चला इनके ऊपर छह सात केस चार सौ बीसी के सहारनपुर में पहले से ही दर्ज हैं, यानी कि ये कोई आज के चार सौ बीसी नहीं है, बड़े पुराने चार सौ बीसी हैं। तो ये चार सौ बीसी जब आ, कहते हैं ना चार सौ बीसी का जो एक डंक होता है ना आदमी के शरीर में होता है, आ, एक कहावत भी है पुरानी, चोर चोरी से जाए हेरा फेरी से ना जाए। तो ये चार सौ बीसी जो गुप्ता बंधु हैं, ये जब भारत से बाहर गए अफ्रीका में, एक उन्होंने सहारा कंप्यूटर्स करके एक वहां पे फर्म खोली और उस फर्म को उसके आड़ में ये कहां से क्या क्या चार सौ बीसी करते करते वहां के राष्ट्रपति तक पहुंच गए।
और वहां के राष्ट्रपति को अपने जाल में फंसा के किस तरीके से वहां कोयले की खदानों से लेकर सोने की खदानों से तक पहुंच गए और पूरे अफ्रीका का कारोबार, अफ्रीका की सियासत तक अपनी मुट्ठी में कर ली, जिसको लेकर वहां काफी हंगामा मचा। और वहां के जो राष्ट्रपति हैं, पूर्व राष्ट्रपति जैकब जुमा, अभी तक जेल के पीछे जेल में हैं। राष्ट्रपति जेल चले गए, लेकिन ये गुप्ता बंधु वहां से रातों रात भाग निकले। कुछ भाई इनके, कुछ परिवार के लोग दुबई गए, दुबई में अरेस्ट हुए, कोई अमेरिका गया, अमेरिका में अरेस्ट हुआ। और अमेरिका ने तो इन गुप्ता बंधुओं को कहा कि ये इंटरनेशनल लेवल के सेटर हैं जो पैसा देके सरकार में काम सेट करवाते हैं। कितना बड़ा आरोप अमेरिका ने लगाया। लेकिन जिस समय अमेरिका की सरकार आरोप लगा रही थी इन पे और दुबई में इनके परिवार के लोग एयरपोर्ट पे अरेस्ट हुए, उसी समय एक बात होती है कि ये गुप्ता बंधु देहरादून आ जाते हैं। और देहरादून आ जाते हैं तो तत्कालीन उस समय त्रिवेंद्र सिंह रावत उत्तराखंड के जो थे मुख्यमंत्री थे, और उस समय ये देहरादून में आते हैं, सेटल हो जाते हैं। किसी को पता नहीं चलता है, देहरादून आते हैं, छोटी मोटी अखबार खबरें उठती हैं। वहां की नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे बड़े बड़े अखबारों में खबर छपती है कि वो देहरादून, वो उत्तराखंड, वो इंडिया पहुंच गए, उनके भाई वहां गिरफ्तार हो गए, कोई भाई अमेरिका में हिरासत में लिया गया एयरपोर्ट पे। लेकिन अजय गुप्ता, अनिल गुप्ता ये जो हैं, ये यहाँ पे देहरादून आ जाते हैं। तब भी पब्लिक को पता नहीं चलता है, पब्लिक को पता नहीं चलता है, लेकिन सरकारों को सब पता होता है कि कौन हमारे यहाँ आया। और किसी सरकार को ये ना पता हो कि कोई अंतरराष्ट्रीय अपराधी, अंतरराष्ट्रीय भगोड़ा, जी हां, अफ्रीका की सरकार में गुप्ता बंधु भगोड़े के रूप में दर्ज हैं और आज भी वो भगोड़े हैं। तो कोई भगोड़ा किसी राज्य में आके बस जाए और पता ना चले तो बड़ी हैरानी की बात होती है। इसी तरह की सब चीजें अब उठ रही हैं। तो त्रिवेंद्र सिंह रावत ने एक बात कही है। त्रिवेंद्र सिंह रावत ने कहा कि हमने भी उस दिन एक प्रोग्राम किया था, उसमें कुछ बातें रखी थी कि त्रिवेंद्र जी, अब किसी सरकार में अगर कोई आता है, कोई अंतरराष्ट्रीय भगोड़ा आता है, तो वहां की सरकार को नहीं पता होता है। बहुत सारे सवाल हैं, आगे भी हम बताएंगे और बहुत बड़ी बड़ी आज हम आपको चीजें बताने वाले हैं। लेकिन त्रिवेंद्र रावत का एक बयान आया है कि मेरा नाम क्यों खींचा जा रहा है। और त्रिवेंद्र रावत ने यह भी कहा कि सीबीआई जांच की बात हो रही है, सीबीआई जांच की बात क्यों हो रही है, हाईकोर्ट के जज से जांच करा लो इस केस की। तो उसमें भी बहुत सारे झोल हैं, पेंच हैं। लेकिन त्रिवेंद्र रावत सफाई क्यों दे रहे हैं गुप्ता बंधुओं के जेल में जाने के बाद, और त्रिवेंद्र रावत की सफाई के पीछे क्या कहानी है पूरी हम आपको बताएंगे। लेकिन पहले सुनते हैं त्रिवेंद्र रावत ने कहा क्या है।
और मैं एक्स सीएम होने के नाते, राज्य के एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते कह सकता हूँ कि जब हमारा नाम उसमें घसीटने की कोशिश की गई है, चाहे वो इंटेंशनली की गई है या करवाई गई है, तो मैं तो ये चाहूँगा कि इस मामले को किसी जज को, हाई कोर्ट के जज को, जो एक्टिव जो जज जज हैं, उनको दे देना चाहिए। अगर सीबीआई को जाती है, कल सच्चाई कुछ लोगों के अनुकूल नहीं आती तो कहेंगे साहब सीबीआई तो केंद्र का सर, केंद्र के अधीन आता है। अगर state की पुलिस करती है तो कहेंगे कि state की पुलिस तो राज्य सरकार के अधीन आती है। तमाम सवाल उठते रहेंगे। इस पर अगर जांच किसी जो जज हाई कोर्ट के हैं उनके अधीन कर दी जाए तो मैं समझता हूं कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तमाम तरह की जो चर्चाएं हैं लोगों में, जिस तरह की आशंकाएं व्यक्त की जा रही हैं, तो ये हमारे लिए बहुत ही शर्मनाक भी है और चिंता का विषय भी है। इसलिए इस पर बिल्कुल एक तटस्थ जांच होनी चाहिए जिस पर सबका विश्वास हो। वो न्यायालय ही एक ऐसी संस्था है, मुझे लगता है कि जिस पर अधिसंख्य लोग विश्वास करेंगे।
तो ऐसी ऐसी आवश्यकता त्रिवेंद्र जी की।
इसलिए मुझे महसूस हुआ कि कुछ लोगों ने मेरा नाम भी इसमें उछालने की कोशिश की है।
तो दर्शकों ने सुना क्या कहा त्रिवेंद्र सिंह रावत ने। जी, त्रिवेंद्र रावत कह रहे हैं कि मेरा नाम क्यों खींचा जा रहा है गुप्ता बंधुओं के साथ? तो बड़े भोले हैं त्रिवेंद्र जी, वास्तव में भोले हैं। उत्तराखंड भोले भाले लोगों का प्रदेश है, तो भोले भाले लोगों को बहुत भोला समझा जाता है। तो त्रिवेंद्र रावत फिर से भोले बन रहे हैं, पूछे मेरा नाम क्यों खींचा जा रहा है? आपका नाम त्रिवेंद्र जी कई वजह से खींचा जा रहा है। आपने कहा, पहले आपके बयान पे ही आते हैं, आपके बयान पे आते हैं। आप कहें कि राज्य की पुलिस काम करेगी तो कहा जाएगा पुलिस ठीक से काम नहीं कर रही। किसने कहा पुलिस ठीक से काम नहीं कर रही है? पुलिस ने तो सुसाइड नोट मिलने के बाद ही गुप्ता बंधुओं को गिरफ्तार किया, अरेस्ट किया। न्यायालय अपना काम करेगा, आपने बाद में कहा न्यायालय ही काम कर सकता है, तो न्यायालय तो काम कर रहा है, गुप्ता बंधुओं को जमानत नहीं मिली। पुलिस ने अपना काम किया, राज्य सरकार ईडी को भी दे रही है कि कहां से इतना पैसा गुप्ता बंधुओं का आ रहा है, जो उसमें लिखा है, कहा जा रहा है कि जो कंपनी उनको दी गई, जिस आदमी की कंपनी थी उस आदमी को ऑपरेट नहीं करने दे रहे थे, उसमें पैसे कहीं और से आ रहे थे, तो ईडी को भी इन्वॉल्व किया यहां की सरकार ने। तो क्या आपको अपने ही सरकार पे, अपने ही सरकार के मुख्यमंत्री धामी के एक्शन पे या अपनी ही state की पुलिस पे भरोसा नहीं है? आपने कहा सीबीआई करेगी तो सीबीआई करेगी तो आपको सीबीआई पे भरोसा नहीं है त्रिवेंद्र जी? आप जवाब दीजिए। मोदी जी देश के प्रधानमंत्री तीसरी बार बनने जा रहे हैं, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जैसे कड़क आदमी हैं, सीबीआई केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के अंडर में आती है। क्या आपको अपने अमित शाह जी पे भरोसा नहीं कि अमित शाह जी की सीबीआई पे भरोसा नहीं है? क्यों नहीं है भरोसा? क्यों आप बौखला रहे हैं?
आप ये बताइए कि कई सवाल उठते हैं, सवाल इसलिए उठ रहे हैं, आपका नाम इसलिए खींचा जा रहा है। जब गुप्ता बंधु आए उत्तराखंड तो त्रिवेंद्र जी आपको नहीं पता था कि ये अफ्रीका के भगोड़े हमारे राजधानी में आके बस गए हैं? भले ही अस्थाई राजधानी हो लेकिन स्थायी की तरह चल रही है। क्या सच बताइए त्रिवेंद्र जी, आपको नहीं पता था कि गुप्ता बंधु देहरादून में है? चलिए आपको नहीं पता था। गुप्ता बंधुओं की शादी हुई, उनके बेटों की शादी हुई औली में, किसने परमिशन दी? आपकी सरकार ने दी कि नहीं दी? आप गए उस शादी में, आप गए उस शादी में बैठे, जब तमाम बातें उठी तो एक वीडियो ये देखिए जो कि विधायक उमेश कुमार ने अपनी फेसबुक पे डाल रखा है, जिसमें आप सफाई दे रहे हैं गुप्ता बंधुओं की तरफ से कि हाँ, दर्शक भी देख सकते हैं कि गुप्ता बंधुओं की तरफ से त्रिवेंद्र जी सफाई दे रहे हैं कि वहां पे तो सब वेज मेन्यू है, नॉन वेज नहीं बनेगा। तो गुप्ता बंधुओं के वकील बन के आप सफाई दे रहे थे, आपको यह नहीं पता था ये अफ्रीका के भगोड़े गुप्ता बंधु हैं। बताइए त्रिवेंद्र जी, ये वीडियो देखिए पहले।
और किसी तरह का इसमें नॉन वेज का इस्तेमाल नहीं है। जो कैटरर है, मैंने पूरी बातें पहले उनसे की है, वो, वो वेजिटेरियन ही खाना बनाता है। प्रकृति ने सारा सौंदर्य ये उत्तराखंड को लुटाया है।
तो दर्शकों ने भी सुना क्या कह रहे हैं त्रिवेंद्र जी कि वहां कुछ नॉनवेज नहीं बन रहा है, वहां वेज मेन्यू है। मेरी बात हुई कुक से, अरे आप न मेहमान न मेजबान, आपको नहीं पता। त्रिवेंद्र जी आप सच बताइए, आपको नहीं पता ये अफ्रीका से भगोड़े हैं? और अफ्रीका से भगोड़ा आदमी यहां आके बसता है और आप आपके राज में बसता है, आप कहते हैं मेरा नाम क्यों घसीट रहे हो? आपके राज में उसको वहां पे परमिशन मिलती है बेटों के शादी करने की, जो पर्यावरण की दृष्टि से इंपॉर्टेंट प्लेस है और वहां का आपको नहीं पता है। आप वहां गए शादी में कि नहीं गए? आप बताइए, ये तस्वीरें झूठी हैं जो हम दिखा रहे हैं। आप गुप्ता बंधुओं की शादी में अपने फौज फाटे के साथ गए कि नहीं गए? गुप्ता बंधुओं ने अपनी शादी में कूड़ा कर दिया, कूड़ा फैला दिया, कूड़ा कर दिया औली को। तमाम न्यूज चैनलों पे रिपोर्ट चली, 200 करोड़ की शादी और 250 टन कचरा। आप दर्शकों को दिखाते हैं उस समय जो क्लिपिंग चली तमाम न्यूज चैनलों पे, वो हम दिखाते हैं क्या क्लिपिंग चली थी। तो इस तरह की न्यूज चल रही थी कि 250 टन कचरा, 250 टन कचरा छूटा, आपने सिर्फ छियालीस हजार रुपए लेके उनको निपटा दिया। क्या बात करते हैं त्रिवेंद्र जी आप? आप कह रहे हैं आपका नाम क्यों खींचा जा रहा है? उस जमाने में अफवाहें तो यहां तक उड़ी थी कि गुप्ता बंधु यहां आए हैं तो उनको आने के पीछे पता नहीं क्या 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 चीजें हैं। लेकिन हम उन बातों को नहीं कहते, लेकिन जो बातें हैं आप ये बताइए, आप शादी में गए, आपको नहीं पता गुप्ता बंधु भगोड़े हैं?
आपने उन गुप्ता बंधुओं को जिस समय अमेरिका में, अमेरिका ये कह रहा था, अमेरिकन इंटेलिजेंस कह रही थी कि ये हमारे, ये इंटरनेशनल सेटर हैं, पूरी दुनिया में पैसा दे के काम कराते हैं सरकारों से और यहां पे अपना जाल फैला रखा है, ये अपराधी हैं। और उस समय आपकी सरकार गुप्ता बंधुओं को जेड प्लस सिक्योरिटी की चिट्ठी दे, देने जा रही थी, चिट्ठी लिखी गई थी। आप कह दीजिए कि हमारी सरकार का समय का ये चिट्ठी नहीं है। ये चिट्ठी देखिए, दर्शकों को भी हम दिखाते हैं क्या चिट्ठी है। ये चिट्ठी त्रिवेंद्र रावत सरकार के समय में लिखी गई थी गुप्ता बंधुओं को जेड श्रेणी सुरक्षा देने के लिए। तो त्रिवेंद्र जी, आप एक भगोड़े आदमी को जेड प्लस सुरक्षा दे रहे थे, क्यों दे रहे थे? कौन थे वो? उत्तराखंड के विकास में, उत्तराखंड के आंदोलन में, उत्तराखंड से के किसी चीज में गुप्ता बंधुओं का कोई योगदान था? आप क्यों दे रहे थे उनको जेड प्लस सुरक्षा, जेड प्लस सिक्योरिटी क्यों देने वाले थे? आपको इसका जवाब देना पड़ेगा त्रिवेंद्र जी, खामखा आपका नाम नहीं खींचा जा रहा है। गुप्ता बंधुओं को शादी की परमिशन आपने दी, वहां क्यों दी? इसका जवाब आपको देना पड़ेगा। आपके क्या रिश्ते थे, किस वजह से आपने वहां दी? आपने परमिशन दी, आप खुद वहां जाके व्यक्तिगत रूप से बैठे। आपके गुप्ता बंधुओं पे जब उंगली उठी कि वो वहां इतनी शाही शादी करेंगे, ये होगा वो होगा, आप सामने आके उनके वकील बन के क्यों सफाई दे रहे थे? इसका जवाब आपको देना पड़ेगा। यह कह के आप नहीं बच सकते कि मेरा नाम मत खींचो। त्रिवेंद्र जी, यह भी कह के आप नहीं बच सकते कि हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज से जांच करा लो। जांच करवाना राज्य सरकार का अधिकार है और यहां की पुलिस का अधिकार है। आपको अपनी पुलिस पे भरोसा नहीं है, इसका भी जवाब आपको देना पड़ेगा। उत्तराखंड सरकार पे भरोसा नहीं, इसका भी जवाब आपको देना पड़ेगा। आपके ही पार्टी की सरकार है, आपको अमित शाह जी पे भरोसा नहीं कि अमित शाह जी की सीबीआई पे भरोसा नहीं, इसका भी जवाब आपको देना पड़ेगा। तो त्रिवेंद्र जी, आपने अपने शासनकाल में गुप्ता बंधुओं को पूरा पनाह दिया, पूरा संरक्षण दिया, गुप्ता बंधु यहां फले फूले। इसलिए गुप्ता बंधुओं का जब नाम आएगा, हम ये नहीं कहते आप अपराधी हैं, आप उनके साथ किसी अपराध में शामिल हैं, लेकिन आप ये कह के भोले नहीं बन सकते कि हमको पता नहीं था ये गुप्ता जी कौन हैं। गुप्ता जी तो गुप्ता बंधु अंतरराष्ट्रीय भगोड़े थे, दुनिया को पता था और आपको नहीं पता था। इसलिए त्रिवेंद्र जी, गुप्ता बंधुओं का नाम आएगा उत्तराखंड में तो आपका भी नाम आएगा, और नाम घसीटा नहीं जा रहा है, चीजें उसके पीछे हैं। इस चीज को स्वीकार कीजिए और गुप्ता बंधुओं पे जो कार्रवाई हो रही है होने दीजिए। आपको बौखलाने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि हमें पता है आपका दामन साफ है। लेकिन गुप्ता बंधु एक अलग मैटर है। आपने अपनी इनोसेंसी में, आपने भलमनसाहत में, अपनी सिधाई में उनके यहाँ चले गए हो, वो बात अलग है। लेकिन हाँ कि जब कोई पत्थर उछलता है, पानी में गिरता है, तो छींटे तो उछलेंगी ही और छींटें दामन पे आएंगी आएंगी जो आ रही हैं। तो इसलिए आपको ना घबराने की ज़रूरत है, ना सफाई देने की ज़रूरत है। आप अच्छे इंसान हैं, आप राजनीति में हैं, दो दिन बाद नतीजे आने हैं, आप जीतेंगे, फिर से सांसद बनेंगे। हमारी शुभकामनाएं आपको साथ हैं, आप सांसद बने, मंत्री बने, लेकिन गुप्ता बंधुओं को बसावत में और उनके यहाँ के कार्यक्रमों में और उनको आराम देने के मामले की अगर बात आएगी तो आपकी सरकार की बात आएगी ही आएगी। बात कड़वी है मगर सच है। नमस्कार।